हाय फ्रेंड्स, आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं सीडीपी यानी Child Development And Pedagogy की फोर्थ क्लास को। इस वीडियो में हम जितने भी एमसीक्यूज़ कवर कर रहे हैं ये सभी एमसीक्यूज़ बहुत इंपॉर्टेंट हैं, क्योंकि ये सभी प्रीवियस आस्क्ड एमसीक्यूज़ हैं जो बहुत सी टीचिंग वैकेंसीज़ के एग्ज़ाम में अक्सर पूछे गए हैं। फ्रेंड्स, हम डेली नौ बजे अपनी वीडियो अपलोड करते हैं और इन वीडियो की पीडीएफ आपको हमारे Telegram चैनल पर मिल जाएगी। Telegram चैनल की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दी गई है, वहां से आप Telegram चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं।
तो चलिए करते हैं।
कंटिन्यू करते हैं अपनी एमसीक्यूज़ की सीरीज़ को। आज हमारे क्लास नंबर फोर है, चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन है, विवेचनात्मक शिक्षा शास्त्र का यह दृढ़ विश्वास है कि विवेचनात्मक शिक्षा शास्त्र का यह दृढ़ विश्वास है कि ऑप्शन नंबर ए, शिक्षार्थियों को स्वतंत्र रूप से तर्कणा नहीं करनी चाहिए। नंबर बी है, बच्चे स्कूल से बाहर क्या सीखते हैं यह अप्रासंगिक है। नंबर सी है, शिक्षार्थियों के अनुभव और प्रत्यक्षण महत्वपूर्ण होते हैं। यह नंबर डी है, एक शिक्षक को हमेशा कक्षा कक्ष के अनुदेशन का नेतृत्व करना चाहिए। What will be answer? विवेचनात्मक शिक्षा शास्त्र का यह दृढ़ विश्वास है कि शिक्षार्थियों के अनुभव और प्रत्यक्षण महत्वपूर्ण होते हैं। ऑप्शन नंबर सी। चलिए इसके बाद देखते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट हमारा नंबर है, नेक्स्ट नंबर है फोर्टी टू। पियाजे के अनुसार संज्ञानात्मक विकास के किस चरण पर बच्चा वस्तु स्थायित्व को प्रदर्शित करता है? पियाजे के अनुसार संज्ञानात्मक विकास के किस चरण पर बच्चा वस्तु स्थायित्व को प्रदर्शित करता है? मूर्त संक्रियात्मक चरण, औपचारिक संक्रियात्मक चरण, नंबर सी है संवेदी प्रेरक चरण, या नेक्स्ट है पूर्व संक्रियात्मक चरण। What will be answer? Answer होगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर डी, पूर्व संक्रियात्मक चरण। चलिए इसके बाद देखते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट हमारा नंबर है फोर्टी थ्री। सृजनात्मक उत्तरों के लिए आवश्यक है। सृजनात्मक उत्तरों के लिए आवश्यक है विषय वस्तु आधारित प्रश्न, मुक्त उत्तर वाले प्रश्न, एक अत्यंत अनुशासित कक्षा। ये नंबर डी है प्रत्यक्ष शिक्षण एवं प्रत्यक्ष प्रश्न। सृजनात्मक उत्तरों के लिए आवश्यक है मुक्त उत्तर वाले प्रश्न। इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। चलिए इसके बाद देखते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है नंबर फोर्टी फोर। सृजनात्मक शिक्षार्थी वह है जो बहुत बुद्धिमान है, परीक्षा में हर बार अच्छे अंक प्राप्त करने योग्य है। नंबर सी है पार्श्व चिंतन और समस्या समाधान में अच्छा है। ये नंबर डी है ड्राइंग और पेंटिंग में बहुत विलक्षण है। फोर्टी फोर का आंसर क्या होगा?
सृजनात्मक शिक्षार्थी वह है जो पार्श्व चिंतन और समस्या समाधान में अच्छा है, ऑप्शन नंबर सी। चलिए इसके बाद देखते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट नंबर 45, कोलबर्ग के अनुसार शिक्षक बच्चों में नैतिक मूल्यों का विकास कर सकता है। कोलबर्ग के अनुसार शिक्षक बच्चों में नैतिक मूल्यों का विकास कर सकता है। नंबर ए है नैतिक मुद्दों पर आधारित चर्चाओं में उन्हें शामिल करके। नंबर बी है कैसे व्यवहार किया जाना चाहिए इस पर कठोर निर्देश देकर। नंबर सी है धार्मिक शिक्षा को महत्व देकर। या नंबर डी है व्यवहार के स्पष्ट नियम बताकर। 45 का आंसर क्या होगा? 45 का आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, नैतिक मुद्दों पर आधारित चर्चाओं में उन्हें शामिल करके। चलिए इसके बाद देखते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट नंबर है 46, निम्नलिखित में से कौन सी समस्या समाधान की वैज्ञानिक पद्धति का पहला चरण है? निम्नलिखित में से कौन सी समस्या समाधान की वैज्ञानिक पद्धति का पहला चरण है? प्राकल्पना का परीक्षण करना। नंबर बी है समस्या के प्रति जागरूकता। नंबर सी है प्रासंगिक जानकारी को एकत्र करना। या नंबर डी है प्राकल्पना का निर्माण करना। 46 का आंसर आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, समस्या के प्रति जागरूकता। चलिए इसके बाद देखते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट नंबर है हमारा 47, निम्नलिखित में से कौन सा एक वस्तुनिष्ठ प्रश्न है? कौन सा वस्तुनिष्ठ प्रश्न है? लघु उत्तरात्मक प्रश्न, मुक्त उत्तर वाला प्रश्न, सत्य या असत्य, निबंधात्मक प्रश्न। ये तो कितना इजी है। आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, सत्य या असत्य वाले प्रश्न जो होते हैं ये वस्तुनिष्ठ प्रश्न होते हैं। इसके बाद देखते हैं नेक्स्ट नंबर है 48, समावेशी शिक्षा कक्षा में विविधता का उत्सव मनाती है, दाखिले संबंधी कठोर प्रक्रियाओं को बढ़ावा देती है, तथ्यों की शिक्षा यानी कि मतारोपण से संबंधित है। ये नंबर डी है हाशिए पर स्थित वर्गों से शिक्षकों को सम्मिलित करने से संबंधित है। क्या आंसर होगा? समावेशी शिक्षा कक्षा में विविधता का उत्सव मनाती है, यानी कि उसमें हर तरह का बच्चा पढ़ता है। चलिए इसके बाद देखते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट हमारा नंबर है 49, बीजों का अंकुरण संकल्पना के शिक्षण की सबसे प्रभावी पद्धति है। बीजों का अंकुरण संकल्पना के शिक्षण की सबसे प्रभावी पद्धति है। विद्यार्थियों द्वारा पौधे के बीज बोना और उनके अंकुरण के चरणों का अवलोकन करना, श्यामपट्ट पर चित्र बनाना और वर्णन करना। नंबर सी है बीज की वृद्धि के चित्र दिखाना। या नंबर डी है विस्तृत व्याख्या करना।
What will be answer? बीजों के अंकुरण संकल्पना के शिक्षण की सबसे प्रभावी पद्धति है विद्यार्थियों द्वारा पौधों के बीज बोना और उसके अंकुरण के चरणों का अवलोकन करना। आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट नंबर 50, बाल केंद्रित शिक्षा का समर्थन निम्नलिखित में से किस विचारक द्वारा किया गया? बाल केंद्रित शिक्षा का समर्थन निम्नलिखित में से किस विचारक द्वारा किया गया? B F Skinner, John Dewey, Erik Erikson या Charles Darwin. What will be answer? Answer आप जानते हैं, आंसर है option number B, John Dewey. चलिए इसके बाद देखते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 51, एकल अभिभावक वाले बच्चे को पढ़ाते समय शिक्षक को, एकल अभिभावक वाले बच्चे को पढ़ाते समय शिक्षक को इस प्रकार के बच्चे के साथ भिन्न प्रकार से व्यवहार करना चाहिए। ऐसे बच्चे को कम गृह कार्य देना चाहिए, स्थिर और एकरूप वातावरण उपलब्ध कराना चाहिए। या नंबर डी है, इस तथ्य को अनदेखा करना चाहिए और ऐसे बच्चे के साथ अन्य बच्चों के समान व्यवहार करना चाहिए। What will be answer? Answer है ऑप्शन नंबर डी, एकल अभिभावक वाले बच्चे, एकल अभिभावक वाले बच्चे को पढ़ाते समय शिक्षक को इस तथ्य को अनदेखा करना चाहिए और ऐसे बच्चे के साथ अन्य बच्चों के समान व्यवहार करना चाहिए। चलिए इसके बाद देखते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है 52, प्रभावशाली बच्चों के संदर्भ में संवर्धन एक्सेलरेशन का अर्थ क्या है? प्रभावशाली बच्चों के संदर्भ में संवर्धन यानी एक्सेलरेशन का अर्थ क्या है? नंबर ए है शैक्षणिक गतिविधियों के संपादन में संवर्धन करना, या नंबर बी है सह शैक्षणिक गतिविधियों के संपादन की गति को बढ़ाना, या नंबर सी है ऐसे विद्यार्थियों को वर्तमान स्तर ग्रेड को छोड़कर अगले उच्च स्तर ग्रेड में प्रोन्नत करना, या नंबर डी है आकलन की प्रक्रिया का संवर्धन करना। What will be answer? 52 का आंसर होगा नंबर सी, ऐसे विद्यार्थियों को वर्तमान ग्रेड को छोड़कर अगले उच्च ग्रेड में प्रोन्नत करना। चलिए इसके बाद देखते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट है 53, प्रभावशाली विद्यार्थियों के लिए निम्नलिखित में से कौन सी गतिविधि सर्वाधिक उपयुक्त है? प्रभावशाली विद्यार्थियों के लिए निम्नलिखित में से कौन सी गतिविधि सर्वाधिक उपयुक्त है? नंबर ए है 5 पाठों के अंत में दिए गए अभ्यासों को एक बार में हल कराना। नंबर बी है शिक्षक दिवस पर कक्षा को पढ़ाना। या नंबर सी है अभी हाल ही में हुए स्कूल मैच का प्रतिवेदन लिखना। या नंबर डी है दी गई संकल्पनाओं के आधार पर मौलिक नाटक लिखना।
What will be answer? प्रभावशाली विद्यार्थियों के लिए निम्नलिखित में से कौन सी गतिविधि सर्वाधिक उपयुक्त है? 53 का आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, दी गई संकल्पनाओं के आधार पर मौलिक नाटक लिखना। चलिए इसके बाद देखते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है 54, पियाजे के अनुसार विकास की पहली अवस्था जो जन्म से दो वर्ष तक होती है के दौरान बच्चा डैश के द्वारा सबसे बेहतर सीखता है। निष्क्रिय शब्दों को समझने के द्वारा, बी है अमूर्त तरीके से चिंतन द्वारा, नंबर सी है भाषा के नए अर्जित ज्ञान के अनुप्रयोग द्वारा, या नंबर डी है इंद्रियों के प्रयोग द्वारा। What will be answer? Answer होगा ऑप्शन नंबर डी, इंद्रियों के प्रयोग द्वारा। चलिए इसके बाद देखते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट नंबर है हमारा 55। प्रत्येक शिक्षार्थी स्वयं में विशिष्ट है। इसका अर्थ है कि शिक्षार्थियों में ना तो कोई समान विशेषताएं होती हैं और ना ही उनके लक्ष्य समान होते हैं। सभी शिक्षार्थियों के लिए एक समान पाठ्यचर्या संभव नहीं है। नंबर सी है एक विषमरूपी कक्षा में शिक्षार्थियों की क्षमताओं को विकसित करना संभव है। नंबर डी है कोई भी दो शिक्षार्थी अपनी योग्यताओं, रुचियों और प्रतिभाओं में एक समान नहीं होते। So what will be answer? प्रत्येक शिक्षार्थी स्वयं में विशिष्ट है। इसका अर्थ है कि ऑप्शन नंबर डी, कोई भी दो शिक्षार्थी अपनी योग्यताओं, रुचियों और प्रतिभाओं में एक समान नहीं होते। चलिए इसके बाद देखते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि है नंबर 56। निःशक्त बच्चों के लिए समेकित शिक्षा की केंद्रीय प्रायोजित योजना का उद्देश्य है डैश में निःशक्त बच्चों को शैक्षिक अवसर उपलब्ध कराना। निःशक्त बच्चों के लिए समेकित शिक्षा की केंद्रीय प्रायोजित योजना का उद्देश्य है डैश में निःशक्त बच्चों को शैक्षिक अवसर उपलब्ध कराना। ऑप्शन नंबर ए है विशेष विद्यालयों में निःशक्त बच्चों को शैक्षिक अवसर उपलब्ध कराना। नंबर बी है मुक्त विद्यालयों में निःशक्त बच्चों को शैक्षिक अवसर उपलब्ध कराना। नंबर सी है ब्लाइंड रिलीफ एसोसिएशन के विद्यालयों, या नंबर डी है नियमित विद्यालयों। What will be answer? Answer होगा ऑप्शन नंबर डी, निःशक्त बच्चों के लिए समेकित शिक्षा की केंद्रीय प्रायोजित योजना का उद्देश्य है नियमित विद्यालयों में निःशक्त बच्चों को शैक्षिक अवसर उपलब्ध कराना। चलिए इसके बाद देखते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट नंबर है हमारा 57। लारेस कोलबर के द्वारा प्रस्तावित निम्नलिखित चरणों में से प्राथमिक विद्यालयों के बच्चे किन चरणों का अनुसरण करते हैं? नंबर ए है आज्ञा पालन और दंड उन्मुखीकरण, नंबर बी है वैयक्तिकता और विनिमय, नंबर सी है अच्छे अंत्य वैयक्तिक संबंध, नंबर डी है सामाजिक अनुबंध और व्यक्तिगत अधिकार। आंसर बताएं क्या होगा।
आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, बी और ए। चलिए इसके बाद देखते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट है हमारा 58, जॉन डीवी द्वारा समर्थित लैब विद्यालय के उदाहरण हैं। जॉन डीवी द्वारा समर्थित लैब विद्यालय के उदाहरण हैं। नंबर ए फैक्ट्री विद्यालय, नंबर बी है प्रगतिशील विद्यालय, नंबर सी पब्लिक विद्यालय, नंबर डी है सामान्य विद्यालय। What will be answer? Answer होगा ऑप्शन नंबर बी, प्रगतिशील विद्यालय। फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, और फ्रेंड्स अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए, क्योंकि हम सीटेट के रिगार्डिंग डेली वीडियोस अपलोड कर रहे हैं जो कि आपके एग्ज़ाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन जो है नंबर 59। सीबीएसई द्वारा प्रस्तावित समूह परियोजना गतिविधि डैश का एक सशक्त साधन है। सीबीएसई द्वारा प्रस्तावित समूह परियोजना गतिविधि डैश का एक सशक्त उदाहरण है। ऑप्शन नंबर ए है सामाजिक भागीदारी को सुगम बनाने का, नंबर बी है शिक्षकों के भार को हल्का करने का, या नंबर सी है रोजमर्रा के शिक्षण से होने वाले तनाव को दूर करने का, या नंबर डी है अनेकता में एकता की संकल्पना का प्रसार करने का। 59 का आंसर क्या होगा? 59 का आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, सीबीएसई द्वारा प्रस्तावित समूह परियोजना गतिविधि सामाजिक भागीदारी को सुगम बनाने का एक सशक्त साधन है। चलिए इसके बाद देखते हैं हम क्वेश्चन नंबर नंबर 60 है, एक बाल केंद्रित कक्षा में बच्चे सामान्यतः सीखते हैं। एक बाल केंद्रित कक्षा में बच्चे सामान्यतः सीखते हैं वैयक्तिक और सामूहिक दोनों रूप से, मुख्य रूप से शिक्षक से, वैयक्तिक रूप से या समूह में। क्या आंसर होगा? एक बाल केंद्रित कक्षा में बच्चे सामान्यतः वैयक्तिक और सामूहिक दोनों रूप से सीखते हैं, तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही है। चलिए इसके बाद देखते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट नंबर है हमारा 61। पियाजे के अधिगम के संज्ञानात्मक सिद्धांत के अनुसार वह प्रक्रिया जिसके द्वारा संज्ञानात्मक संरचना को संशोधित किया जाता है डैश कहलाती है। पियाजे के अधिगम के संज्ञानात्मक सिद्धांत के अनुसार वह प्रक्रिया जिसके द्वारा संज्ञानात्मक संरचना को संशोधित किया जाता है डैश कहलाती है। प्रत्यक्षण, समायोजन, समावेशन। नंबर डी है schema. What will be answer? Answer होगा ऑप्शन नंबर सी, समावेशन। चलिए इसके बाद देखते हैं हम नेक्स्ट। नेक्स्ट है 62। 62 का क्वेश्चन है, विकास शुरू होता है उत्तर बाल्यावस्था से, प्रसव पूर्व अवस्था से, नंबर सी है शैशवावस्था से, नंबर डी है पूर्व बाल्यावस्था से।
तो विकास शुरू होता है आप जानते हैं प्रसव पूर्व अवस्था से, तो ये बिल्कुल करेक्ट है। इसके बाद देखते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 63, सबसे अधिक गहन और जटिल समाजीकरण होता है। सबसे अधिक गहन और जटिल समाजीकरण होता है किशोरावस्था के दौरान, पूर्व बाल्यावस्था के दौरान, प्रौढ़ावस्था के दौरान, व्यक्ति के पूरे जीवन में। What will be answer? Answer होगा ऑप्शन नंबर ए, सबसे अधिक गहन और जटिल समाजीकरण होता है किशोरावस्था के दौरान। Option number A is correct. चलिए इसके बाद देखते हैं नेक्स्ट नंबर है हमारा 64। 64 है भारतीय समाज की बहुभाषिक विशेषता को डैश देखा जाना चाहिए। नंबर ए है विद्यालय जीवन को समृद्ध बनाने के संसाधन के रूप में। नंबर बी है विद्यार्थियों को सीखने के लिए अभिप्रेरित करने हेतु शिक्षक योग्यता की चुनौती के रूप में। या नंबर सी है शिक्षार्थियों के लिए विद्यालय जीवन को एक जटिल अनुभव के रूप में बनाने के एक कारक के रूप में। या नंबर डी है शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में बाधा के रूप में। भारतीय समाज में बहुभाषिक बहुभाषिक विशेषता को किस रूप में देखा जाना चाहिए? क्योंकि भारत के अंदर कई सारी लैंग्वेज बोली जाती हैं, तो उसको विद्यालय जीवन को समृद्ध बनाने के संसाधन के रूप में देखा जाना चाहिए। चलिए इसके बाद देखते हैं हम नेक्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 65, बच्चों में अच्छे चरित्र के निर्माण के लिए पाठ्य पुस्तकों में चरित्र निर्माण संबंधी पाठ होने चाहिए। नंबर बी है चरित्र निर्माण के लिए व्याख्यान दिए जाने चाहिए। नंबर सी है कक्षा कक्षा गतिविधि इस प्रकार से हो कि बच्चे को चरित्र निर्माण में सहायता मिल सके। ये नंबर डी है महापुरुषों की जीवनी बच्चों को पढ़ाई जानी चाहिए। क्या आंसर होगा इसका? आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। 65 का आंसर है ऑप्शन नंबर डी, महापुरुषों की जीवनी बच्चों को पढ़ाई जानी चाहिए। चलिए इसके बाद देखते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है 66। 66 खेल शिक्षण विधि के प्रतिपादक कौन है? ये तो आप जानते हैं फ्रोबेल हैं। खेल शिक्षण विधि के जो प्रतिपादक हैं वो कौन है? वो है फ्रोबेल। इसके बाद देखते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 67। 67 नंबर है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन बहुरोड शिक्षण प्रणाली के साथ सहमति नहीं रखता? निम्नलिखित में से कौन सा कथन बहुरोड शिक्षण प्रणाली के साथ सहमति नहीं रखता है? ऑप्शन नंबर ए है एक शिक्षक एक समय में एक से अधिक कक्षाओं का प्रबंधन करता है। नंबर बी है बैठने की लचीली व्यवस्था। या नंबर सी है विभिन्न कक्षाओं में एवं एक ही कक्षा में अंतःक्रिया। या नंबर डी है विद्यार्थियों का आयु एवं योग्यता के आधार पर समान होना। विद्यार्थियों का आयु एवं योग्यता के आधार पर समान होना। So what will be answer?
आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। निम्नलिखित में से कौन सा कथन बहुरोड शिक्षण प्रणाली के साथ सहमति नहीं रखता? तो वह है विद्यार्थियों का आयु एवं योग्यता के आधार पर समान होना। चलिए इसके बाद देखते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट नंबर है हमारा 68। तो 68 का क्वेश्चन है, पियाजे की कौन सी अवस्था का संबंध अमूर्त एवं तार्किक चिंतन से है? पियाजे की कौन सी अवस्था का संबंध अमूर्त एवं तार्किक चिंतन से है? तो नंबर ए है संवेदी गामक अवस्था, नंबर बी है पूर्व संक्रियात्मक अवस्था, नंबर सी है अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था, या नंबर डी है मूर्त संक्रियात्मक अवस्था। What will be answer? Answer होगा ऑप्शन नंबर सी, अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था। संवेदी गामक अवस्था जो जन्म से लेकर टू इयर्स तक होती है, पूर्व संक्रियात्मक अवस्था जो टू इयर्स से लेकर होती है सेवन इयर्स तक, अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था जो सेवन इयर्स से लेकर होती है इलेवन इयर्स तक, और जो मूर्त संक्रियात्मक अवस्था है वो इलेवन से लेकर होती है फिफ्टीन इयर्स तक। तो चलिए इसके बाद देखते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्सटी नाइन, संस्कृति पर शिक्षा का क्या प्रभाव पड़ता है? संस्कृति पर शिक्षा का क्या प्रभाव पड़ता है? संस्कृति की निरंतरता को बनाए रखना, नंबर बी है संस्कृति के हस्तांतरण में सहायता करना, या ऑप्शन नंबर सी है संस्कृति का परिष्करण, या नंबर डी है उपर्युक्त सभी। संस्कृति पर शिक्षा का क्या प्रभाव पड़ता है? What will be answer? Answer होगा ऑप्शन नंबर डी, उपर्युक्त सभी। चलिए इसके बाद देखते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर है सेवेंटी, विद्यालय का कार्य होता है। क्या कार्य होता है विद्यालय का? संस्कृति का संरक्षण, संस्कृति का परिष्करण, नंबर सी है संस्कृति के नए प्रतिरूपों का निर्माण, या नंबर डी है उपर्युक्त सभी। तो इसका जो आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, उपर्युक्त सभी। चलिए इसके बाद देखते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर सेवेंटी वन, शिक्षा की प्रक्रिया के अंग होते हैं। शिक्षा की प्रक्रिया के अंग होते हैं शिक्षा, शिक्षार्थी, पाठ्यक्रम या ये सभी। इसका आंसर तो आप सभी जानते हैं, करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, ये सभी। चलिए इसके बाद देखते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट नंबर है हमारा सेवेंटी टू। सेवेंटी टू का क्वेश्चन है, सामाजिक परिवर्तन का सर्वाधिक कार्यकारी कारक है। सामाजिक परिवर्तन का सर्वाधिक कार्यकारी कारक है धर्म, शिक्षा, सरकार या फिर जाति। What will be answer? सामाजिक परिवर्तन का जो सर्वाधिक कार्यकारी कारक है वो है शिक्षा, ऑप्शन नंबर बी। चलिए इसके बाद देखते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा सेवेंटी थ्री, स्कूलों में अधिकतर शिक्षकों में अपने छात्रों के लिए किसका सर्वाधिक अभाव पाया जाता है? स्कूलों में अधिकतर शिक्षकों में अपने छात्रों के लिए सर्वाधिक किसका अभाव पाया जाता है? स्नेह, क्रोध, दोषारोपण या फिर घृणा। सेवेंटी थ्री का आंसर।
आंसर है ऑप्शन नंबर डी, घृणा। इसके बाद देखते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 74, बालक केंद्रित शिक्षा के अंतर्गत क्या सम्मिलित नहीं है? बालक केंद्रित शिक्षा के अंतर्गत क्या सम्मिलित नहीं है? गृह कार्य प्रदान करना, बालक को प्रश्न पूछने के लिए प्रेरित करना, नंबर सी है बालक के अनुभव को प्राथमिकता प्रदान करना, या नंबर डी है बालक की सृजनात्मकता को बढ़ावा देना। What will be answer? बाल केंद्रित शिक्षा के अंतर्गत क्या सम्मिलित नहीं है? आंसर है ऑप्शन नंबर डी, बालक की सृजनात्मकता को बढ़ावा देना, ये सम्मिलित नहीं है। इसके बाद देखते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट है हमारा 75, कक्षा कक्ष में बैठक व्यवस्था कैसी होनी चाहिए, यानी कि सिटिंग अरेंजमेंट कैसा होना चाहिए। नंबर ए है कक्षा कक्षा में कराई जा रही गतिविधियों के अनुरूप रोज एक जैसी होनी चाहिए, एक ही लाइन में बच्चों को बैठाना चाहिए। नंबर डी है इस प्रकार से हो कि वे एक दूसरे से बातचीत ना कर सकें। What will be answer? Sitting arrangement कैसा होना चाहिए? ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है, कक्षा कक्ष में कराई जा रही गतिविधियों के अनुरूप। चलिए इसके बाद देखते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर 76, निम्नलिखित में से कौन सतत एवं व्यापक मूल्यांकन, सतत एवं व्यापक मूल्यांकन सीसीई का भाग नहीं हो सकता है? संचित अभिलेख, दत्त कार्य, नंबर सी है अभिभावक शिक्षक बैठक, या नंबर डी है anecdotal record. What will be answer? Answer होगा ऑप्शन नंबर सी, अभिभावक शिक्षक बैठक। चलिए इसके बाद देखते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है 77, निम्नलिखित में से कौन सृजनात्मकता का एक लक्षण नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सृजनात्मकता का एक लक्षण नहीं है? लचीलापन, मौलिकता, विस्तारण या सततता। What will be answer? Answer होगा ऑप्शन नंबर डी, सततता। ये सृजनात्मकता का लक्षण नहीं है। चलिए इसके बाद देखते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट हमारा जो क्वेश्चन है वो है क्वेश्चन नंबर 78, बालक का समाजीकरण किससे संबंधित नहीं है? बालक का समाजीकरण किससे संबंधित नहीं है? ऑप्शन नंबर ए है आधारभूत मूल्यों को परिवर्तित करने से, नंबर बी है वह प्रक्रिया जो तुरंत हो जाती है, नंबर सी है औपचारिक तथ्यों को प्रदर्शित करना, नंबर डी है आदर्श आकांक्षा को गंभीरता से लेना। What will be answer? बालक का समाजीकरण किससे संबंधित नहीं है? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, वह प्रक्रिया जो तुरंत हो जाती है।
चलिए इसके बाद देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन जो है हमारा नंबर 79, मूल्यांकन प्रक्रिया के तीन महत्वपूर्ण बिंदु हैं। मूल्यांकन प्रक्रिया के तीन महत्वपूर्ण बिंदु हैं। नंबर ए है उद्देश्य, अधिगम अनुभव व मूल्यांकन के उपकरण। नंबर बी है छात्र, अध्यापक व उद्देश्य। नंबर सी है छात्र, समाज व अधिगम के अनुभव। नंबर डी है छात्र, परीक्षा व परिणाम। 79 का आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। मूल्यांकन प्रक्रिया के तीन महत्वपूर्ण बिंदु जो हैं वो हैं छात्र, परीक्षा व परिणाम। चलिए इसके बाद देखते हैं नेक्स्ट जो कि है हमारा लास्ट 80 नंबर है, शिक्षा को बाल केंद्रित शिक्षा माना जाता है जब। शिक्षा को बाल केंद्रित यानी चाइल्ड सेंटर्ड एजुकेशन माना जाता है कब माना जाता है? बालक के व्यक्तित्व का संपूर्ण विकास होता है जब। बालक की मांग, रुचि व अभिवृद्धि की प्राथमिकता होती है। सी है शिक्षक के स्वयं के महत्व को ध्यान में रखा जाता है। नंबर डी है पाठ्यक्रम को महत्व दिया जाता है। 80 का आंसर क्या है? शिक्षा को चाइल्ड सेंटर्ड एजुकेशन माना जाता है जब बालक की मांग, रुचि व अभिवृद्धि की प्राथमिकता होती है। इसका आंसर है option number B. So friends, आज के लेक्चर में हम 40 एमसीक्यूज ही कवर करेंगे। क्लास थर्ड और क्लास फोर्थ को इंक्लूड कर कर हमने ये आज 80 एमसीक्यूज को कवर कर लिया है। ये 80 एमसीक्यूज जो हैं ये समाजीकरण प्रक्रिया यानी socialization process से रिलेटेड हैं। फ्रेंड्स, वीडियो अगर आपको पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि हम सीबीएसई स्पेशल जो एमसीक्यूज़ की सीरीज है उसको डेली कंटिन्यू कर रहे हैं और हमारी जो वीडियो अपलोड होती है वो सुबह 9 बजे अपलोड हो जाती है, जो कि आपके एग्ज़ाम्स के लिए काफ़ी हद तक बेनिफिटेड है।